तो आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने जा रहे हैं एक ऐसे डाइट प्लान पर जिसके अंदर विल्कुल भी शामिल नहीं होना जैसा कि अपने थमनेल पर पढ़ लिया अकसर लोग बुछ से पूछते हैं कि हमें अंडे से अलर्जी है या हमें अंडा खाने का दिल नह करनेंगे यह डाइट प्लान मैंने उन लोगों के लिए बनाया है जो के अंडा नहीं खाना चाहते हैं और अंडे के बगार अपना वजन कम करना चाहते हैं और मैं आपको एक बात बता दू के अंडे की जो न्यूटिशन वैल्यू है वह बहुत जबरदस होती है एक अंडे हम बात करने जा रहा है ऐसे डायट प्लान पर जो आपका महीने में पांच से दस केजी वजन कम करेंगा और उसमें अंडा बिल्कुल भी शामल नहीं है तो जब टाया नहीं करता हूँ आपने डायट प्लान की तरफ आता हूँ मैं आपको पहले साथ दिन का नाश्ता इसको आप और नेट वीक पर रिपीट करेंगे फर्स वीक फिर इंधर वीक करेंगे इंशाला नेक्ट वीक अप्लोड करूड का जो कि एक महीने का डायट प्लान कोशिश में रही कि सेकंड वीक की वीडियो जो जल्दी बना दूग अगर नहीं बना पाता मसूफियात की व आप पीलें। इसके 20- esperar नाश्टा एक हमना बताते हमां आपको सबसे पहले का या हिपारा हमें कामें 2 केलो को बीच में साफ कड करना है, एक लिकली में चमज पीन बटर लगारैं दूर से क्ली में दूसा चमज वलाईरए टो यह विक्र बिटना संविच यह पिक्च्ट भ बाहर जाने का इतिफाक हो वो किसी होटल में रोके हो तो एक छोटे प्याले में चोटे बोल में आते हैं kidney beans boil kidney beans मैं आपको पताता हूँ होता है red kidney beans यानि के लाल लोबिया को slow cook किया जाते है मोच चूर्छे आपने मूं से सुना है wykor गज़ता है जासी ओर सभवए होता है जो है आपको प्रोटेन बहुत देते 5 इस अब प्रोटेन बहुत देते जाविए और प्रोटेन बहुत थे आपका वज़न कम करनी में तो तो आपने तीन चम्मेच ओट से नहें फे लीट पकाने के बारे के बॉल में निकालेना है दो से 3 मिनट पकाना पड़ता है जैसे कई मैंगी बनता है और उसके अंदर आपने एक पिंचंच si्णिमन पौडर यह दारची निका पौडर डालना है उसके अंदर एक सेब यह बेरी जालनी है आपने काटके उसके अंदर एक चमश पीनेट बिटर डालना है या आपका डे टूका नाश्ता होगा जिन लोगों को नहीं पता कि ओट्स कहां से मिलते हैं आप इस नंबर पर मेसेज करें आपको में ओट्स अविलेबल करके दूंगा आपके घर तक पहुंच जाएंगे ठीके जी बहुत न कलड़ पकाने वाला या ठीक फ्राइब या फिर और लिए तवे पर सेख लें उष्यामि कबाब को उसके साथ अपने रोल बनाना है रिटी ऊश्यामि कबाब का या ऑपका डे तरी के नाश्ता होगा ठेक के यह रिपीट करना है बस और बैलियन इस्तंमाल करना है यानि कि यह आपने जॉका दली एस्तामाल करना है साथ में आप बैरी जाल दो पकाने के बाद उसमें उसमें आप सिनेमन पाउडर दाल दो पीनेट बिटर डाल दो चिया सीज दाल दो यह आपका डे फोर का नाच्ता होगा अकसर ब्राउन ब्रेड कहें भी लोग बेचते हैं एक होती है मल्ति ग्रेड ब्रेड उसमें बाजरा उसमें गंदो में बहुत सारी डिफरेंट ग्रेंट में डिली हुए तो वह ब्रेड के दो था निए पीनेट बटर लगाएं दोनों पर आपकेली के स्लैसित काटकर नाष्टा coming from 1-2 इनडियन रेसेपि उती है इस तरह के पैंकेक्स पैंके फैल commentary पैंके बना लाए है पैंकेक्स और बनावड में उपड़ता हे हैं जाहें नाष्टा बिटर भी यह आपके बनावस का नाष्टा अच्छा यह तो होगा नाश्ता कम्लीट, नाश्ते के बचा अब हम लंच की तरफ आते हैं तो लंच तो बड़ा सिंपल है, आपने पूरे के पूरे साथ दिन करना के है, in fact 6 दिन आपने यह करना है कि आपने मिक्स वेजटेबल लेनी है, जिसमें खीरा, प्यास, टेमाटर, शिमला मिर्श, सलाथ पत्ते और साथ में रॉकट लीज इस तरह कि मिक्स वेजटेबल की अपने सलाथ बनानी है, सबसे पहले आपने एगलास भर के पानी पीना है, फिर उस सलाथ को खाना है 6 दिन, आप मंडे चाहओ तो आपने चीज़े आपने चीज़े आट करने हैं, और यह आपका लच होगा चाहओ तो एक चम्मच ऐलाफ में चाहओ तो एक चाहओ जब बना चाहओ यह जब दीज़गा, जब डिनर की तरफ आए, देखंगे लन्च के बार आपको इन्शालला बहुख नहीं भेस गहें से पॉपॉर्इब कोटे से एक की अदर निमांचでは यह जो मैंने 소개 करते हैं तो डिनर में कोशिश करनी है कि सोने लुप ना बात बात कर दिनर को अब मेरे हम बच्कन की तो आपने चिकन का बार्वीक्यू लेना है चाहा है वह कबाब हो, चाहा है बोटी हूँ चाहा हो तिका हो घर में बना हो या भारत हो स्टीम गो गेल्ड हो उस बार्वीक्यू को आपने शेंपल तरीके से बगएर रूटी के दे 1 नगाया अच्छा सातों दिनर से पहले एक काम होगा कि गलास पानी पीना भर के देवन पर बार्बीक्यू खाएंगे दाल का सूप पिएंगे बड़ी सिंपल रसीपी होती है मेरे चैनल पर भी दिस्क्रिप्शन में लिंग दाल देता हूं आप कहीं से भी देख सकते हैं दाल का सूप उसके साथ एक चपाती लेना चाहिए लेकिन फ्राइड नहीं होनी चाहिए अच्छा जी डे सिक्स पर आपने क्या करना है भिंडी कदू या फिर कोई ऐसी सबजी बनानी है जो कि ग्रीन वेजटेबल हो जिसमें बहुत ज्यादा चीनी नाओ अलू नहीं बनाने कोई एक जबरदस होती है आपका weight loss में भी आपकी मदद करती है अच्छा डे 7 पर आप क्या करेंगे डे 7 पर दुबारा दाल का सूप पिएंगे सिंपल चिकन डाल में आड कर लिजिए कर दाल का सूप पीजेगा यह तो साधन का डेनर हो गया लेकिन अगर आपको इसमें कोई चीज चेंज करनी है तो मैं कुछ options और देता हूं कि आप बेसन की रोटी बना सकते है 30 gram बेसन की रोटी बना सकते है फ्राइना कीजिए का सिर्फ रोटी बनाएगा मतला पराथा ना बनाएगा और उसको आप मिंट चेटनी और दही के साथ खा सकते है यह आप डिनर में भी ले सक यह एक स्टॉप्शन है ठीक है तो यह साधन का पूरा मील प्लैन है नौ एक डाइट मील प्लैन है जिससे आपका पांच से दस केजी बसंद कम होगा महीने में तो जरूर ट्राइक कीजेगा मुझे फीडबैक दीचेगा मजीर वीडियो के लिए मेरे चैनल को करने है अच्छा आपको अगर ओट चाहिए आपको माचा टी चाहिए आपको जूसर ब्लेंडर चाहिए जो कि यूसबी ब्लेंडर होता है पोटेबल होता है जिम जाने के लिए बहुत जबदस है तो आप इन नमबर्स पर ओडर कर सकते हैं अगर मेरी वीडियो पसंद आई झाल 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 झाल